raksha bandhan की कमाई देखकर akshay kumar तिल मिला उठे हैं। boycott होने की वजह से फिल्म को भारी नुकसान हो गया है। चार दिन में यह फिल्म महज अट्ठाईस करोड़ रुपए ही कमा सकी है और इसी से परेशान होकर अब अक्षय ने boycott करने वाले लोगों को एक खास मैसेज दिया है। हिंदुस्तान टाइम्स को दिए इंटरव्यू में akshay kumar ने कहा, फिल्मों को boycott करने की शरारत कुछ लोगों के जरिए की जाती है। मेरा अनुरोध है कि वो लोग ऐसा ना करें। एक फिल्म को बनाने के लिए बहुत लोगों की मेहनत और पैसे लगते हैं। ऐसे में इस बहिष्कार की मुहिम से इन सब का बड़ा नुकसान होता है। फिल्म इंडस्ट्री के नुकसान के साथ साथ इससे देश की अर्थव्यवस्था पर भी काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ता है। ये देश की इकोनॉमी का भारी नुकसान करता है। इसके जरिए कहीं ना कहीं हम अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मुझे यकीन है कि ऐसा करने वाले लोगों को जल्द ही इसका एहसास होगा। इसके अलावा akshay kumar ने साउथ सिनेमा की हिट होती फिल्मों के बारे में भी बात की। अक्षय ने कहा कि फिल्म तब हिट होती है जब वो अच्छी बनती है। इसमें यह कहना गलत है कि वो साउथ इंडस्ट्री की फिल्म थी इसलिए चली। फिल्म अपने अच्छे प्रदर्शन के दम पर चलती है, न कि साउथ और नॉर्थ के हिसाब से। अक्षय ने यह राग तब अलापा है जब उनकी फिल्म raksha bandhan का बुरा हाल हो रहा है। सत्तर करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म जब तक सौ करोड़ नहीं कमाती तब तक इसे हिट नहीं माना जाएगा। लेकिन जिस तरह से फिल्म कमाई कर रही है तो उसे देखकर यही लगता है कि इसका सौ करोड़ के आसपास भी पहुंच पाना बहुत मुश्किल है। अक्षय को हिट फिल्मों की मशीन कहा जाता है। जिस दौर में सलमान खान और शाहरुख खान की फिल्में फ्लॉप हुई, उस दौर में अक्षय ने दो सौ तीन सौ करोड़ की फिल्में देखकर रिकॉर्ड तोड़ दिए। लेकिन अब अक्षय का हाल तो इनसे भी बुरा हो चुका है। सम्राट पृथ्वीराज और बच्चन पांडे के बाद अक्षय की ये इस साल की तीसरी फिल्म है जो फ्लॉप के गर्त में जाती हुई दिखाई दे रही है। वेल, अक्षय के इस बयान पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।